हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे एक न्यू वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं क्लास नाइन्थ का साइंस का मॉडल क्वेश्चन पेपर, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो गाइस, आप लोग वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है एक एक क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के ओवर से, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को थोड़ा स्किप मत करिएगा और पूरा देखिएगा। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको टेलीग्राम चैनल पर मेरा मिल जाएगा, आप लोग जाके ज्वाइन हो जाइए, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो प्लीज़ जाके ज्वाइन होइए और डाउनलोड कर लीजिए, इसको प्रैक्टिस करिए। और तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन हमारा क्या है। यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन है कि एक वृत्त आर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ पर घूम रही है, आधे वृत्त के बाद उसका विस्थापन होगा। चलिए इसका फिगर बनाते हैं, उसके बाद समझते हैं। यहाँ पे बोल रहा है कि एक वृत्ता वृत्त है हमारा, उसके बाद यह हमारा केंद्र है, उसके बाद यहाँ हमें आर दिया, ठीक है। यानी कि बोल रहा है कि आर त्रिज्या के वृत्ताकार, यानी कि आर, ये भी हमारा जो आर, ठीक है। उसके बाद यहाँ बोल रहा है कि वृत्ताकार पथ में घूम रही है, घूम रही है, इसके चारों ओर घूम रही है, ठीक है। आधे वृत्त के बाद उसका विस्थापन क्या होगा, यानी कि आधा आधा इसको आधा हम लोग मिटा देते हैं, ठीक है। यानी कि हमारा आर है, हम लोग यहाँ पे आधा मिटा देते हैं, आधा को क्लियर कर लेते हैं, यानी कि आपको आधा ही आधा ही पूछ रहा है, ठीक है, आधा। तो इसको क्लियर कर लिए। अब पूछ रहा है कि आधे वृत्त के बाद उसका विस्थापन, यानी कि विस्थापन क्या होता है, सबसे जो शॉर्टेस्ट नज़दीकी दूरी होता है, यानी कि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, यानी कि विस्थापन उसी को बोलते हैं। तो यहाँ से देखिए, यहाँ से यहाँ तक अगर आप बोलेंगे तो ये हमारा डिस्टेंस डिस्टेंस हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक अगर बोलेंगे स्ट्रेट लाइन में तो ये ही हमारा होगा डिस्प्लेसमेंट, यानी कि विस्थापन यही होगा। तो इसका जो विस्थापन हमारा क्या होगा, यानी कि यहाँ पे आर प्लस आर, यानी कि दो त्रिज्या, तो आर प्लस आर हमारा क्या होगा, इक्वल टू टू आर, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा होगा करेक्ट आंसर टू आर, ठीक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो की वेग में प्रति प्रति सेकेंड परिवर्तन की दर कहलाती है, यानी कि जब velocity per second is known, the change of velocity per second is known क्या कहलाती है, यानी कि कहला कहलाती है वो एक्सेलरेशन, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारे डी, यानी कि त्वरण, यानी कि इसको हम बोलेंगे त्वरण, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री कि निम्न में से किसकी एस I S I इकाई मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर है, तो किसकी है एस आई यूनिट जो है मीटर प्रति सेकंड किस किसका है, तो ये हमारा त्वरण का, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। त्वरण का एस आई यूनिट होता है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार की दूरी समय ग्राफ का ढलान किसका मान बताती है। जब भी दूरी समय ग्राफ का मान पूछेगा तो वो किसका ढलान बताती है, तो वह बताती है वेग का, यानी कि वेलोसिटी का, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है कि निम्न सॉरी न्यूटन का गति का प्रथम नियम से किसकी परिभाषा मिलती है, तो किसकी परिभाषा मिलती है, तो वह जड़त्व की परिभाषा मिलती है, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारे हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पे हमारे देखते हैं क्वेश्चन नंबर छः कि किसी पिंड का जड़त्व निर्भर करता है, तो किस पे निर्भर करता है, तो वस्तु का द्रव्यमान द्रव्यमान पर निर्भर करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात की न्यूटन का गति का कौन सा नियम बल की परिभाषा देता है, तो कौन सा जो नियम है न्यूटन का, वो बल की परिभाषा देता है। तो सेवन का जो हमारा आंसर है, ठीक है, वो हो जाएगा बी, यानी कि न्यूटन की गति का दूसरा नियम क्या देता है, तो बल की परिभाषा देता है, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की दस मीटर दस मीटर सेकेंड की गति से दस मीटर मीटर प्रति सेकेंड की गति से चलने वाले जीरो पॉइंट पाँच किलोग्राम द्रव्यमान वाला पिंड है का संवेग होगा, यानी कि आपको बताना कि इसका स्पीड क्या होगा। तो यहाँ पे मैं जो इसका आंसर है वो हो जाएगा सी, यानी कि जीरो पॉइंट पाँच किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की जब कोई बस जब कोई बस विराम से चलती है तो अचानक उस पर खड़े यात्री बस में पीछे की ओर झुक जाते हैं, ये किस नियम का उदाहरण है? तो या किस नियम का उदाहरण है? तो न्यूटन का गति का प्रथम नियम, या न्यूटन की गति का दूसरा नियम, या न्यूटन की गति का तीसरा नियम। तो नाइन का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी कि न्यूटन की गति का प्रथम नियम के कारण ऐसा होता है, ठीक है। जब हम लोग बस में बैठते होंगे, ठीक है, तो आप लोग देखते होंगे कि अचानक से अगर ब्रेक मारा ड्राइवर लगा रहा है तो हम लोग क्या होता है, आगे आगे झुकने लगते हैं, ठीक है, आगे झुकने, तो वह कौन सा नियम के कारण होता है? तो वो न्यूटन की गति का प्रथम नियम के कारण होता है, ठीक है। और यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस की कार्य की एसआई इकाई क्या है, यानी कि जो वर्क है उसका एसआई यूनिट क्या होगा? तो उसका एसआई यूनिट क्या होगा? तो उसका एसआई यूनिट हमारा जूल होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा होगा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि चंद्रमा पर किसी पिंड का द्रव्यमान 40 किलोग्राम है तो पृथ्वी का इसका इसमें इसका भार कितना होगा? देखिए यहाँ पे जी का मान कितना होता है, नाइन पॉइंट एट होता है लगभग, यानी कि लगभग हम लोग इसका क्या लेंगे, टेन लेंगे। तो यहाँ पे कितना ग्राम दिया है, चालीस, चार दिया है, ठीक है। तो इसको इंटू कर देंगे, कितना आएगा हमारा, चार सौ आ जाएगा, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर जो हमारा हो जाएगा हो जाएगा डी, यानी कि चार सौ किलोग्राम, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी हमारा होगा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की जब कोई पिंड कंपन करता है करता है तो यह आसपास की हवा को संपीड़ित करता है और एक उच्च घनत्व के घनत्व क्षेत्र बनाता है जिसे डैश के रूप में जाना जाता है। तो किसे, तो उसको किस के रूप में जाना जाता है? तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा अपवर्तन, परावर्तन, विरल या संपीड़न। देखिए जब कोई पिंड कंपन करता है तो आसपास की हवा संपीड़ित करती है, एक उच्च घनत्व क्षेत्र बनाता है, ठीक है। तो हम इसको क्या बोलेंगे? तो ट्वेल्व का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा डी, यानी कि संपीड़न बोलेंगे, ठीक है, संपीड़न बोलेंगे, यानी ऑप्शन नंबर डी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखिए आपको इसमें भी याद रखना कि संपीड़ित संपीड़ित करता है तो संपीड़न, बस बस याद रखना आपको। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह की वह घटना जहाँ सॉरी वह घटना जहाँ ध्वनि ध्वनि परावर्तन के कारण ध्वनि परावर्तन के कारण पुनः सुनाई देती है वह कहलाती है, तो वह क्या कहलाती है? तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा व्यक्तिकरण, मृगतृष्ण, गूंज या अपवर्तन। तो तेरह का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा सी, यानी कि गूंज। देखिए जब हम लोग कुछ भी जब आप लोग कहीं देखते होंगे कि कहीं बोले तो आवाज़ क्या होता है, बहुत ज़्यादा इको होता है वहाँ पे, मतलब पुनः सुनाई देता है। आप लोग बोलेंगे हेलो, तो दो तीन बार से आपको सुनाई देगा, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, गूंज, आपका आवाज़ गूंज रहा है तो उसको क्या बोलेंगे, गूंज, सिंपली।
ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन के निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कणों के बीच आकर्षण बल सबसे कम होता है? सबसे कम किसमें होता है होगा? तो देखिए यहाँ पे दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, दूध, रुई, चीनी। तो इसमें सबसे कम होगा किसमें होगा? कार्बन डाइऑक्साइड में, ठीक है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड हमारा क्या है? गैस। तो गैस के जो कणों के बीच का जो आकर्षण होता है बहुत कम कम होता है, ठीक है, यानी कि ऐसा ऐसा होता है। तो इसका जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि C O two. C O two हमारा क्या एक गैस है, तो गैस का जो सबसे आकर्षण बल होता है वो सबसे कम होता है उसी में, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन की किसी किस तापमान पर पानी ठोस और तरल दोनों अवस्था में पाया जाता है? तो कौन सा अवस्था है, ठीक है, जिसमें पानी पानी ठोस भी ठोस भी हो सकता है और तरल दोनों अवस्था में पाया जा पाया जाएगा। तो फिफ्टीन का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी कि zero degree Celsius. Zero degree Celsius में क्या होता है? पानी ठोस भी होता है और तरल दोनों अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की सौ ग्राम सौ जी एम जल में, यानी कि ग्राम मिलीलीटर जल में बीस जी एम चीनी मिलाया गया, उस विलयन की सांद्रता प्रतिशत में ज्ञात किया, यानी कि इसको आपको परसेंटेज निकालना है। तो ए का जो हमारा आंसर है, ठीक है, सिक्सटीन सिक्सटीन का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा बी, ठीक है, यानी कि सोलह सोलह टू बाई सोलह into two by three percent, ठीक है, यानी कि सोलह आपको याद आता है ना सोलह। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की घनत्व का एसआई मात्रक होगा, यानी कि द डेंसिटी, डेंसिटी का क्या होता है एसआई मात्रक? तो इसका होता है पास्कल, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। सत्रह का जो हमारा आंसर है सॉरी वो होगा सी, यानी कि हो जाएगा किलो के जी पर घन मीटर, ठीक है, यानी कि किलोमीटर पर मीटर क्यूब, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। अभी हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हम लोग अठारह के दिए गए कौन गुण कौन गुणधर्म निलंबन का है, तो यहाँ पे कौन सा गुण है, which of the given properties is of suspension. तो यहाँ पे एटीन का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा सी, यानी कि यह एक विष विसमांगी मिश्रण है, यानी ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के कपूर और नमक के मिश्रण को किस विधि द्वारा अलग करेंगे, तो किस विधि द्वारा हम लोग अलग करेंगे, तो वाष्पीकरण के द्वारा अलग करें कर सकते हैं। वाष्पीकरण के द्वारा हम लोग तो पानी और नमक को अलग कर सकते हैं, ऊर्ध्वपातन और क्रोमेटोग्राफी या अपकेंद्र। तो नाइनटीन का जो हमारा आंसर है, ठीक है, वो होगा हमारा ए, यानी कि ऊर्ध्वतापन। ऊर्ध्वतापन के द्वारा हम लोग नमक और कपूर को अलग कर सकते हैं, ठीक है। वाष्पीकरण के द्वारा हम लोग क्या कर सकते हैं, नमक और पानी को अलग कर, अलग कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि द्रव्यमान संख्या बराबर होता है, तो द्रव्यमान संख्या वो बराबर होता है किसका होता है, ऑप्शन नंबर हमारा कि इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या की योग के बराबर होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या की बराबर होता है, इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होता है, न्यूट्रॉन के न्यूट्रॉन और सॉरी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है। ट्वेंटी का जो हमारा आंसर है, ठीक है, वो हो जाएगा बी, यानी कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या बराबर होती है, यानी कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पर देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है कि एन एच थ्री का आणविक द्रव्यमान क्या होता है, इसको निकालते हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारा क्या है एन एच थ्री, तो एन एच थ्री का जो है उसका द्रव्यमान कितना हो जाएगा, नाइट्रोजन का हो जाएगा हमारा सात दूनी चौदह, ठीक है, चौदह हो जाएगा। उसके बाद हाइड्रोजन कितना होता है एक गुना यहाँ पे कितना है तीन, तो हो जाएगा चौदह प्लस तीन कितना हो जाएगा इसका टू सत्रह यू, यानी कि ऑप्शन नंबर हमारा डी हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है, सत्रह यू. अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस कि स्थिर अनुपात का नियम या निश्चित अनुपात का नियम क्या है। तो क्या है नियम, तो ट्वेंटी टू का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि रासायनिक पदार्थ में तत्व हमेशा द्रव्यमान के अनुसार निश्चित अनुपात में मौजूद होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कि निम्नलिखित में कौन छत्तीस ग्राम का सही सही प्रतिनिधित्व करता है। तो कौन सही प्रतिनिधित्व करता है, तो ट्वेंटी थ्री का जो हमारा आंसर है वो जगह ए, यानी कि दो मोल, दो मोल जल, दो मोल जल, ठीक है। अब हम यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर की न्यूट्रॉन पर न्यूट्रॉन पर डैश आवेश होता है। तो न्यूट्रॉन पर कितना आवेश होता होता है, तो कितना आवेश होता है, तो वह होता है जीरो, ठीक है, जीरो आवेश होता है न्यूट्रॉन पर, यानी कि कोई भी आवेश नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की अल्फा अल्फा कण क्या है, अल्फा कण क्या है, तो अल्फा कण यहाँ पे क्या है, तो ऋणावेशित प्रोटॉन, ऋणावेशित हीलियम परमाणु या धनावेशित प्रोटॉन या धनावेशित हीलियम परमाणु। तो ट्वेंटी फाइव का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा डी, यानी कि धनावेशित हीलियम परमाणु, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, किसी तत्व की समस्थानिकों के द्रव्यमान में अंतर डैश की भिन्न संख्या के कारण होता है। तो डैश भिन्न संख्या के कारण होता है, तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन या न्यूक्ली न्यूक्लियॉन। तो ट्वेंटी सिक्स का जो हमारा आंसर है, ठीक है, वो जगह ए यानी कि न्यूट्रॉन, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की कोशिका भित्ति बनी होती है। तो कोशिका जो भित्ति है यानी कि जो सेल वॉल होता है वो किससे बना होता है, तो वो सेलुलोज से बना होता है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर। सत्ताईस का जो आंसर है वो जाएगा सी। अब हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की निम्नलिखित में से किस कोशिकांग में अपना डीएनए तथा राइबोसोम होता है। तो किसमें अपना अपना डीएनए और अपना अपना राइबोसोम होगा, तो किसमें होगा, तो एटीन का जो हमारा ट्वेंटी सॉरी ट्वेंटी एट का जो हमारा आंसर है वो प्लास्टिड, ठीक है, प्लास्टिड प्लास्टिड में क्या होता है, कोशिकांग को का अपना डीएनए और राइबोसोम होता है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उनतीस की किसी कोशिका में सोलह क्रोमोसोम क्रोमोसोम है, उस कोशिका में अर्धसूत्री विभाजन के फल स्वरूप बने संतति कोशिका में कितने क्रोमोसोम होंगे, तो कितने क्रोमोसोम होंगे, ठीक है, तो ट्वेंटी नाइन का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी कि आठ आठ क्रोमोसोम उसमें होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की दिया गया चित्र किस ऊतक का है, तो आपको देखना कि कौन सा ये किसका है, तो एक सेकेंड, तो थर्टीन का जो हमारा आंसर है, ठीक है, थर्टी का जो हमारा आंसर है वो ए, यानी कि पेरेन्काइमा। पेरेन्काइमा का ये हमारा स्ट्रक्चर दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस की बादाम का छिलका किस ऊतक का बना होता है। तो किस ऊतक का बना, बादाम का छिलका क्या होता है, वो बाहर साइड में बहुत ठोस होता है। तो ठोस किसके कारण होता है, तो वो स्क्लेरेन्काइमा के कारण होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की मांसपेशियों को अस्थियों से जोड़ने वाले संयोजी ऊतक को क्या कहते हैं, कि what is the connective tissue that connects muscles to bone, यानी कि जो हड्डी हड्डी और मांसपेशी को जोड़ेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, टेंडन बोलेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर, यानी कि कंडरा, ठीक है। हिंदी में बोलते हैं कंडरा और इंग्लिश में बोलते हैं टेंडन, यानी कि ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पर हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कि जीवों के वर्गीकरण के लिए सर्वाधिक मूलभूत लक्षण है। तो जीवों के सर्वाधिक मूल के लक्षण क्या है, तो उनका उसका निवास स्थान, उसका कोशिका संरचना, उनके पोषण के तरीके या उनके जनन तरीके। तो थर्टी थ्री का जो हमारा आंसर है वो जगह बी, यानी कि उस उनकी कोशिका संरचना, ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर। अब यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की नील हरित शैवाल किस वर्ग में आते हैं। तो किस वर्ग में आते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन है मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई या प्लांटी। तो नील हरित शैवाल यानी कि एल्गी पूछ रहा है कि यानी नील तो किस में आएगा, तो मोनेरा, प्रोटिस्टा, मोनेरा में तो आता है वो आता है, ठीक है, यानी कि बैक्टीरिया आता है, और प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटी। तो थर्टी फोर का जो हमारा आंसर है, ठीक है, वो जगह ए यानी कि मोनेरा, ठीक है, मोनेरा में ही आएगा बैक्टीरिया जो सोल मेंबर हरित, तो इसका मोनेरा होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन थर्टी फाइव की जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा, सबसे बड़ा संघ इसमें से कौन सा, ऑप्शन यहाँ पे एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का या एकाइनोडर्माटा। तो थर्टी फाइव का जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि आर्थ्रोपोडा, ठीक है, आर्थ्रोपोडा। और यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की दिए गए कौन से रोग वायरस से होते हैं। तो वायरस से कौन सा रोग होगा, तो कोरोना, यानी कोरोना एक भी क्या है, एक रोग जो भी आया था हो गया, ठीक है, दो हज़ार बीस इक्कीस में आया था, ठीक है। और यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की संक्रमित रोग के उदाहरण, संक्रमित रोग के उदाहरण कौन सा है, तो थर्टी सेवन का जो हमारा आंसर है वो जाएगा सी, यानी कि क्षय रोग, क्षय हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की ग्रीन हाउस गैस है, तो ग्रीन हाउस गैस कौन सा है, थर्टी एट का जो हमारा आंसर है वो जाएगा सी, यानी कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, यानी ऑप्शन <coughs> सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। और यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन कि दिए गए पोषक पदार्थ में पौधों पौधे के लिए कौन बृहद पोषक पदार्थ है। तो पौधे के लिए सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, वो कौन सा न्यूट्रिएंट है। तो थर्टी उनतालीस का जो हमारा आंसर है वो ए, यानी कि नाइट्रोजन, नाइट्रोजन है, ठीक है। हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि वायुमंडल में पाए जाने वाले ऑक्सीजन के विषैले अणु को, को अणु को क्या कहते हैं। तो विषैले अणु को क्या कहेंगे हम लोग, तो इसका जो हमारा आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि ओजोन, ओजोन परत, जो कि हम लोग का पृथ्वी को सूर्य से पराबैंगनी किरणों को आने से रोकता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखने वाले हैं और भी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर। अगर वीडियो आपके लिए थोड़ा सा भी यूजफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।